नमस्कार दोस्तों, bollywood इंडस्ट्रीज जो कि लगातार सदमे में है, नुकसान में है, घाटे में है, क्योंकि bollywood बाइकॉट का नारा चल रहा है और सुशांत के फैंस लगातार इस बात को, इस आवाज़ को बुलंद करते हैं, क्योंकि उनका चहेता सुशांत को इसी bollywood ने ख़त्म किया है और ये बात छुपी हुई नहीं है, इस बात को सब कोई जानता है। परंतु इसी बीच में एक फिल्म आई पुष्पा। पुष्पा जो कि काफ़ी अच्छा बिजनेस किया और काफ़ी ज़्यादा इस फिल्म ने कारोबार किया, जिसको लेकर के हर तरफ चर्चा चल रही है, हर तरफ बातें हो रही है। और मैं आपको बताऊं कि पुष्पा के जो थिएटर चैन के दिग्गज हैं मनोज देसाई, उन्होंने पुष्पा की सफलता के लिए अल्लू अर्जुन को सलाम किया है, धन्यवाद कहा है। अब वैसे तो मैं movie देखता नहीं हूँ, पुष्पा के बारे में मैं बहुत कुछ नहीं बता सकता कि वो movie कैसी है, क्या है, लेकिन जहाँ जा रहा हूँ आजकल लोग चर्चा उसकी कर रहे हैं और कई ऐसे लोगों के मुंह से मैंने सुना कि पुष्पा अच्छी movie बनी है। अब इसके पीठ पीछे क्या चल रहा है भगवान जाने, परंतु bollywood बायकॉट का हमारा नारा है तो हम तो उसको फॉलो करते हुए हमने movie देखना बंद कर दिया है। लास्ट movie हमने सुशांत के दिल बेचारा देखा था और उसके पहले केदारनाथ देखा था। परंतु जो मैं कहने जा रहा हूँ वो ये है कि अर्जुन, अल्लू अर्जुन की Pushpa the rise superstar अब तक की सबसे सफल फिल्मों में से एक बन गई है। स्पाइडरमैन और 83 जैसी बड़ी टिकट वाली फिल्मों के साथ रिलीज होने के बावजूद फिल्म ने दुनिया भर में 300 करोड़ के कारोबार का आंकड़ा पार कर लिया है। और फिल्म ने पुष्पा द राइज के हिंदी वर्जन ने 80 करोड़ से अधिक की कमाई की है, जो अभिनेता की लोकप्रियता और स्टार पावर का प्रमाण है। महामारी जैसी चुनौतीपूर्ण समय में सभी थिएटर चैन्स को नुकसान हुआ और वो कठिन दौर से गुजर रहे हैं। ये तो सबको पता है कि नुकसान होने के कई सारे कारण हैं, चाहे वो bollywood बायकॉट का कारण हो या कोविड का कारण हो, लेकिन नुकसान बहुत बड़ा है, ये सबको पता है। वहीं हालांकि अल्लू की पुष्पा द राइज ने उनमें से कई को राहत दी है। ऐसे ही एक चैन जी सेवन मल्टीप्लेक्स है, जो उपनगरीय मुंबई में जनता के बीच लोकप्रिय सिनेमा हॉल है। और लोकप्रिय मल्टीप्लेक्स में फिल्म की प्रतिक्रिया ऐसी थी कि जी सेवन के मालिक मनोज देसाई ने अल्लू अर्जुन को सलाम किया है, जो पुष्पा के कलेक्शन से बेहद खुश हैं। उन्हें लगा कि पुष्पा उनके बिजनेस में कुछ जान डाल रही है, कुछ अच्छा हो रहा है। और अल्लू अर्जुन को स्पेशल मैसेज करते हुए मनोज देसाई ने कहा कि खुदा गवाह में अमिताभ बच्चन और दक्षिण से नागार्जुना और उनके बेटे में के बाद मैंने किसी को सलाम किया है तो वो आप हैं। अल्लू अर्जुन सर, आप कैसे हैं? मैं आपको सलाम करता हूं और आपकी फिल्म पुष्पा को रिलीज़ करके मुझे बहुत खुशी हो रही है और मुझे आपकी दूसरी फिल्म रिलीज़ करने में बहुत खुशी होगी। ये बातें कहा है लोकप्रिय मल्टीप्लेक्स के मालिक और जिन्होंने इस पुष्पा की सफलता से बहुत ही खुशी जाहिर की है, शायद उनकी जान में जान आ गई है, लेकिन कब तक ऐसा चलेगा, हम तो कुछ और ही कहानी कहते हैं। जय हिंद, जय भारत।